देखो, आज दो ऐसी मूवीज का review करने जा रहा हूं जो मेरी तरफ से एक फैन सर्विस है, क्योंकि आप लोगों ने काफी बोला, लिखा, कमेंट किए कि भाई Suzume देखो, Chengiz देखो और उसका भी review करो। तो हाजिर है वन बाय टू review, दो एकदम डिफरेंट इंडस्ट्री के तरफ से, जिनके इंडस्ट्री की मूवीज मैंने पहली बार देखी है। आ, नहीं, Anime देखा है एक दो बार, लेकिन Chengiz जो Bengali Film है और Bengali इंडस्ट्री की तरफ से आई है, सो किसी भी तरह की कोई Bengali मूवी मैंने आज तक नहीं देखी है, सो ये मेरा पहला चांस है। सो पहला review Chengiz का ही, जो रिलीज हुई है Bengali के साथ साथ हिंदी में भी, ताकि मेजर ऑडियंस इस Film का मजा ले सके। लेकिन माफ करना, उतना मजा नहीं आया, क्योंकि इस Film को देखने के बाद आपको लगेगा कि ऐसी की स्टोरीज कितने ही गैंगस्टर या माफिया वाली मूवी में हम लोग देख चुके हैं, चाहे केजीएफ हो या मिर्जापुर हो या पुष्पा हो। जो हीरो होता है उसका छोटे से बड़ा होना, <laughs> जो हीरो होता है उसका बचपन और उसकी जवानी, हम्म, बैक स्टोरी में बचपन में कोई दर्दनाक घटना होना जिसकी वजह से बड़े होकर बदले की भावना, फिर किसी के एम्पायर को चालाकी से हथियाना, फिर खुद का एम्पायर सेट करना वगैरह वगैरह, सब कुछ देखा दिखाया सुना सुनाया, जो आपको इसमें भी देखने को मिलेगा। बस कैरेक्टर्स नए हैं और सिचुएशन चेंज कर दी गई है, जिसमें कैलकाटा का अंडरवर्ल्ड दिखाया गया है, ड्रग्स एंड फुटबॉल मैचेस के बेटिंग दिखाई गई है। बट इन सब के बीच में जितने भी कैरेक्टर्स आते हैं, मेन लीड को छोड़कर उनका कोई कैरेक्टर सेटअप नहीं किया जाता, जिसकी वजह से उनके साथ कनेक्शन भी नहीं बन पाता और मूवी लेंदी और बोरिंग लगने लगती है। हाँ, क्लाइमैक्स में छोटा सा ट्विस्ट यूज किया गया है जो अच्छा था, Action सीक्वेंसेस अच्छे हैं, पर स्टोरी में दम नहीं है और पूरी की पूरी Film बहुत ज्यादा ही प्रेडिक्टेबल बन जाती है, जिसकी वजह से मैं दूंगा इस मूवी को टू आउट ऑफ फाइव स्टार्स। और अब बात एक कार्टून और अब बात एक Anime मूवी की। और सच बोलूं तो I am not an anime lover, but आपकी रिक्वेस्ट को मना भी नहीं कर सकता। और मैं thank you बोलना चाहूंगा एक्चुअली, क्योंकि आपने ये रिक्वेस्ट रखी, नहीं तो शायद मैं इस मूवी को मिस कर देता, क्योंकि मुझे पर्सनली ये मूवी अच्छी लगी। क्यों अच्छी लगी वो भी बताता हूं। सबसे पहले तो इस Film की स्टोरी बहुत यूनिक, हाँ फिक्शनल है या कहे fantasy Adventure Film है, पर उस लेवल तक सोचना भी अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। Suzume नाम की एक लड़की Japan में रहती है और एक दिन उसे एक मिस्टीरियस लड़का मिलता है जो कुछ डेंजरस डोर्स को बंद करने का काम करता है। अब वो डोर्स डेंजरस क्यों है और Suzume उस लड़के को कैसे हेल्प करेगी, वो उस Film में आपको देखने को मिलेगा। एंड इन्होंने बड़ी ही खूबसूरती के साथ एक ऐसे मूवी को आपके सामने पेश किया है जिसमें एक बहुत ही यूनिक स्टोरी है। Literally it's a unique story. बेहतरीन एनिमेशन है, टॉप नॉच वीएफएक्स वर्क है और ह्यूमन सेंटिमेंट्स एंड इमोशंस है। और इवन Film का रन टाइम भी बहुत कम है, जिसकी वजह से Film में बोरियत महसूस नहीं होती। इवन Film हिंदी में भी रिलीज हुई है, तो मेरे जैसे अगर आपको भी Hindi Dubbed वर्जन में देखना पसंद है तो आप आराम से इसे अपनी हिंदी भाषा में देख सकते हो। इवन हाँ, डबिंग टीम की भी मैं तारीफ करना चाहूंगा कि इस Film की डबिंग काफी अच्छे से की गई है। Film काफी साफ सुथरी है, तो आप इसे अपनी फैमिली के साथ भी देख सकते हो। हालांकि Anime जॉनरा जो है वो 99% यंगस्टर ही सबसे ज्यादा पसंद करते हैं।
मैं भी फिलहाल टीनेज एंड बुढ़ापे के बीच में हूं तो मेरे को सब चलता है। ओवरऑल Film काफी अच्छी है और आप अगर Anime देखते हो तो आपको पसंद जरूर आएगी। और अगर Anime मूवी नहीं देखते तो just give it a try. I know कि स्टोरी लाइन और विजुअल्स को देखकर आपको पसंद जरूर आएगी। मैं दूंगा इस मूवी को 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।